दोस्तों, उत्तर प्रदेश के सभी bped बेरोजगार साथी, बहुत दुख होता है जब bped कंप्लीट हो जाता है और सरकार नौकरी नहीं निकालती। जब bped करके छात्र अपने घरों पर जाते हैं तो माता-पिता पूछते हैं कि बेटा नौकरी कब मिलेगी। जो मेरा वीडियो देख रहे हैं साथियों, यह वीडियो उन तक शेयर कर देना जो bped करने का सोच रहा है, क्योंकि सरकार को यह भी नहीं पता कि एक साल में कितने bped करके बेरोजगार तैयार हो रहे हैं। bped को स्पेशल कोर्स का नाम तो दिया गया है, लेकिन नौकरी नहीं मिलती। आखिर क्या गलती है जो सरकार bped वालों का ध्यान नहीं देती है? bped वाले मात्र कॉलेजों से डिग्री ले आते हैं। डिग्री के बाद कोई भी छात्र सरकारी नौकरी की मांग नहीं करता है, मात्र प्राइवेट स्कूल पर सारी लाइफ गुजार देता है। उत्तर प्रदेश के सभी bped छात्रों का प्रयास नहीं रहता है कि सरकार के साथ अपनी समस्याओं का साझा करे। साथियों, आप लोग खेल विभाग, शिक्षा विभाग, दोनों विभागों पर आरटीआई से पूछ सकते हैं कि हम लोग किस योग्य हैं। सरकार से पूछो, ट्विटर पर कैंपेन चलाओ, फेसबुक पर पोस्ट डालो। सभी लोग अपने अपने जिलों पर पोस्टर बैनर लगवाएं कि bped किए हुए छात्रों को रोजगार दे। दोस्तों, आपको पता है उत्तर प्रदेश में शारीरिक शिक्षक की कितनी ज़रूरत है हर विद्यालय में, इसके लिए कोई आवाज़ नहीं उठा रहा। 2022 में यदि हम लोग विज्ञापन प्रकाशित करवा सकते हैं यदि हम लोग एक हो जाएं, अन्यथा bped की डिग्री हमको बेरोजगार बना रही है और बनाती रहेगी। अभी दोस्तों, उत्तर प्रदेश में खेल विभाग का इतना बड़ा भारी बजट रिपोर्ट मैंने देखी है, मेरे तो होश उड़ गए हैं। दोस्तों, दिनों दिन फिजिकल एजुकेशन सब्जेक्ट की बेइज्जती हो रही है और हम लोग देख रहे हैं। BHU, Lucknow Christian, Lucknow university, Allahabad university और कानपुर यूनिवर्सिटी, बड़े-बड़े संस्थानों से bped एमपीएड करके जब हम लोग बेरोजगार घूमते हैं तो हमें अपने आप पे शर्म आती है। हम लोग कुछ नहीं कर पाते क्योंकि हम लोग एक नहीं हैं।
उत्तर प्रदेश के सभी नौजवान बीपीएड बेरोजगार साथी, आप सभी लोग एक हो जाएं और सरकार को बता दो कि bped वाले एक हो गए हैं और हम लोग को भी नौकरी चाहिए। हर प्राइमरी और जूनियर विद्यालय पर विज्ञापन जारी करें। दोस्तों, यह वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Physical education point चैनल आप सभी लोगों के साथ है।